हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Laptop Ka Password Kaise Change Kare, यानी Laptop Ka Password कैसे बदलें। आइए जानते हैं। यहाँ पे दो तरीके बताऊंगा मैं आपको। सबसे पहले अपने कंप्यूटर में विंडो बटन प्रेस करें या विंडो ऑप्शन में कॉर्नर की तरफ आइए। यहाँ पे आपको सर्च करना है सेटिंग्स। सेटिंग्स ऑप्शन को देखिए और इसे सर्च कर लीजिए। आपको मिलेगा यहाँ पे अकाउंट। अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे कई सारे ऑप्शन। इसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन साइन इन ऑप्शन। ये देख पा रहे हैं आप। आपको साइन इन ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको मिलेगा यहाँ पे पासवर्ड, इस पे क्लिक करें। आपको मिलेगा यहाँ पे चेंज, चेंज ऑप्शन पे क्लिक करें। फिर आपको मिलेगा यहाँ पे करंट पासवर्ड, यानी आपको अपना अभी वाला पासवर्ड एंटर कर देना है जिस पासवर्ड के साथ अभी आप अपना लैपटॉप लॉक स्क्रीन से ओपन करते हो। मैं अपना अभी वाला पासवर्ड डाल देता हूँ। नेक्स्ट ऑप्शन पे टच करिए या क्लिक करिए। आपको मिलेगा न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड। फिर मिलेगा आपको पासवर्ड हिंट। यहाँ पे अपना नया पासवर्ड डाल दीजिए, जैसे कि 1 2 3 4 5 6 या जो मर्जी डाल दीजिए, जो आपका मन करे। और वही सेम पासवर्ड दोबारा रिपीट कर दीजिए, यानी सेम पासवर्ड आपको दो बार डालना है। फिर कह रहा है पासवर्ड हिंट। मान लीजिए आप पासवर्ड भूल जाते हो तो आप ऐसा कोड वर्ड लिख दीजिए वहाँ पे, ताकि आपको उस कोड को देखते ही अचानक से याद आ जाए। जैसे कि कोई आपकी मनपसंद जगह, कोई मनपसंद दिन, वो आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा और आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। एक और तरीका है, ये तरीका सब में काम करेगा। कंट्रोल पैनल में आइए, आपको कंट्रोल पैनल ओपन करना है। ये तरीका Windows 7, Windows 10, Windows 11 सब में काम करता है। आपको मिलेगा यूज़र अकाउंट, इस पर क्लिक करें। आपको यहाँ पे मिलेगा चेंज अकाउंट टाइप, इस पर क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करें, आपको मिलेगा इस पर क्लिक करें। आपको मिलेगा चेंज पासवर्ड, चेंज पासवर्ड पे क्लिक करें। अपना अभी वाला पासवर्ड आपको मिलेगा करंट पासवर्ड, न्यू पासवर्ड और कंफर्म न्यू पासवर्ड। सेम चीज़ यहाँ पर भी करनी है और चेंज पासवर्ड कर देना है। फिर आपका जो लैपटॉप है उसका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा।